और इसी पूरे मामले में जो आरोपी है sanjay roy और इसके अलावा मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष, दोनों से cbi लगातार पूछताछ कर रही है। इस पूछताछ में अभी तक क्या निकला है, किन पहलुओं से cbi की पूछताछ चल रही है, ये भी बता रहे हैं हमारे सहयोगी Mukesh Singh Sengar.
कोलकाता के इसी सीजीओ कॉम्प्लेक्स के अंदर पहली और दूसरी मंजिल पर cbi का दफ्तर है, जहां पर आरोपी sanjay roy और आरजी कर कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष से पूछताछ चल रही है। संदीप घोष से सातवें दिन लगातार पूछताछ जारी है। इससे पहले अठहत्तर घंटे उससे पूछताछ हो चुकी है। उसके मोबाइल को cbi ने सीज कर लिया है। उसकी जो गाड़ी है उसकी भी जांच की गई और उस पर जो सबसे बड़ा आरोप है, जो कि cbi ने कोर्ट में भी कहा कि क्राइम सीन में बदलाव किए गए, यानी कि क्राइम सीन को नष्ट करने की कोशिश की गई और cbi ने कहा कि वहां पर, अ, कई सबूत जो है वो नष्ट किए गए। तो इस तरह से जो आरोपी, अ, sanjay roy है उससे तो पूछताछ चली रही है, लेकिन जो संदीप घोष हैं उनसे ये सवाल पूछे जा रहे हैं कि आखिर आपने क्यों जो मृतक लड़की है उसके परिवार को चार से पाँच घंटे बाद जानकारी दी और उसके बाद नौ अगस्त की दोपहर को तीन बजे मृतक लड़की का शव उसके परिवार को दिखाया, तब पता चला उसके परिवार को कि उसकी हत्या हुई है, क्योंकि उसके शरीर पर चोट के कई निशान थे। यहाँ तक कि इस घटना के बाद संदीप घोष ने पुलिस को जानकारी देने से पहले एक मीटिंग की और, अ, मीटिंग में क्या कुछ हुआ इसको लेकर भी cbi पूछताछ कर रही है। कोलकाता पुलिस को भी घटना के चार से पाँच घंटे बाद जानकारी दी गई और तब जाकर, अ, कोलकाता पुलिस ने कार्रवाई शुरू की। ये भी, अ, cbi ने कहा कि जो, अ, घटनास्थल है उसकी वीडियोग्राफी ना करने के लिए दबाव बनाया जा रहा था, लेकिन डॉक्टरों के दबाव डालने के बाद वहां पर घटनास्थल की वीडियोग्राफी की गई। तो इस तरह से cbi, अ, ये तमाम सवाल जो, अ, संदीप घोष से उससे पूछ रही है कि आपने ये सारी जानकारियां क्यों छुपाई, आपने, अ, पुलिस को जानकारी देर से क्यों दी और आप एक डॉक्टर हैं, आपको शव देखते ही मालूम चल जाना चाहिए था कि लड़की की हत्या हुई है या उसने आत्महत्या की है, क्योंकि मृतक लड़की के शरीर पर चोट के चौदह से ज़्यादा निशान थे, उसकी आंखों से खून निकल रहा था। उसके परिवार ने देखते ही बता दिया कि उसकी हत्या हुई है, लेकिन जो, अ, प्रिंसिपल थे उनको आखिर इसकी जानकारी क्यों नहीं लगी, जबकि डॉक्टरों ने, वो एक मेडिकल कॉलेज है और सबसे पहले उसका शव डॉक्टरों ने वहाँ पर देखा था। तो इसको लेकर लगातार जो सवाल हैं वो स-, अ, संदीप घोष से किए जा रहे हैं। सातवें दिन उनसे पूछताछ चल रही है और अगर, अ, cbi को ऐसा लगता है कि, अ, अ, जो सं-, अ, सं-, अ, संदीप घोष हैं उन्होंने कई जो फैक्ट्स हैं वो छुपाए हैं और, अ, इसीलिए उन, उन पर, अ, जो सबूत मिटाने का मामला है उसके तहत वो गिरफ्तार भी हो सकते हैं। तो लगातार पूछताछ जारी है और cbi इस मामले में तमाम जो वैज्ञानिक, अ, टेस्ट हैं, जो तकनीकी जांच है, वो भी लगातार कर रही है। कोलकाता से कैमरा पर्सन जीडी शंकर के साथ मैं Mukesh Singh Sengar, NDTV India.